जादूई मोर और राजकुमारी।
भारत की हरी भरी भूमि के बीच बसे एक छोटे से गांव में राजा अमर नाम का एक दयालु और सौम्य राजा रहता था। उनका राज्य विदेशी फूलों और सुंदर मोरों से भरपूर अपने जीवंत बगीचों के लिए जाना जाता था। राजा अमर की लीला नाम की एक सुंदर बेटी थी, जो बगीचों के समान ही मनमोहक थी। एक दिन जब लीला महल के बगीचों में घूम रही थी तो उसे महल के तालाब के किनारे एक चमकता हुआ कमल का फूल मिला। जैसे ही उसने उसे छूने के लिए हाथ बढ़ाया, कमल खुल गया और अकल्पनीय सुंदरता का एक चमकदार मोती प्रकट हुआ। मोती चांद की तरह चमक रहा था और उसकी अलौकिक चमक ने लीला को मंत्रमुग्ध कर दिया। Lotus Pearl की बात दूर दूर तक फैल गई और जल्द ही दूर दूर से व्यापारी महल में पहुंचे और बहुमूल्य रत्न के बदले में सीमा से अधिक धन की पेशकश की। फिर भी राजा अमर ने सभी प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया, क्योंकि वह जानता था कि मोती में एक रहस्य है जिसे वह उजागर करना चाहता था। एक शाम जब राजा अमर ने मोती को देखा तो उसे उसमें से एक मधुर मधुर आवाज सुनाई दी। आवाज महल के बगीचों के भीतर एक छिपे हुए क्षेत्र की बात करती थी, जहां केवल एक शाही युवती के शुद्ध हृदय से ही पहुंचा जा सकता था। इस क्षेत्र को जादूई मोर का घर कहा जाता था, जो Lotus Pearl की वास्तविक शक्ति का संरक्षक था। राजा अमर में उत्साह फैल गया और उन्होंने अपनी बेटी लीला को बुलाया। उन्होंने जादूई मोर और छिपे हुए क्षेत्र की कहानी साझा की और उनसे इसे खोजने की खोज में निकलने का आग्रह किया। साहसिक कार्य की संभावना से उत्सुक लीला ने अपने पिता की बात मान ली। अगली सुबह लीला महल के बगीचों में निकल गई। Lotus Pearl की आवाज से प्रेरित होकर वह जंगल में गहराई तक चली गई। एक दिन की यात्रा के बाद वह सबसे शानदार फूलों और जीवंत मोरों से सजे एक एकांत उपवन में पहुंची। उपवन के मध्य में एक शानदार मोर खड़ा था, जिसके पंख रंगों के बहुरूप दर्शक से झिलमिला रहे थे। मोर ने अपना परिचय कमल मोती के संरक्षक राज के रूप में दिया। राज ने समझाया कि मोती में राज्य में समृद्धि और खुशी लाने की शक्ति है, लेकिन इसकी पूरी क्षमता तभी खुल सकती है जब कोई शुद्ध हृदय वाला व्यक्ति इससे जुड़ सके। लीला का हृदय करुणा और पवित्रता से भर गया और उसने राज के साथ एक गहरा रिश्ता बना लिया। साथ में उन्होंने मोती के उद्देश्य को पूरा करने के लिए साहसिक कार्यों की एक श्रृंखला शुरू की।
उन्होंने बीमारों को ठीक करने में मदद की, भूखों को खाना खिलाया और वे जहां भी गए खुशियां फैलाईं। Raj के साथ लीला की यात्रा की खबर जल्द ही ग्रामीणों तक पहुंच गई और वे उसे आशा और दयालुता के प्रतीक के रूप में देखने लगे। उनके निस्वार्थ कार्यों ने उन्हें एकजुट होने और राज्य की भलाई के लिए मिलकर काम करने के लिए प्रेरित किया। जैसे ही लीला और Raj ने अपनी खोज जारी रखी, उन्हें चुनौतियों का सामना करना पड़ा और उन बुरी ताकतों का सामना करना पड़ा जो Lotus Pearl की शक्ति को चुराने की कोशिश कर रही थीं। लेकिन मोर की जादुई क्षमताओं और लीला के शुद्ध हृदय के साथ उन्होंने प्रत्येक बाधा को पार कर लिया और साबित कर दिया कि प्रेम और दयालुता अंधेरे पर विजय पा सकती है। आखिरकार वह दिन आ गया जब लीला और Raj Lotus Pearl की पूरी क्षमता का उपयोग करके महल में लौट आए। राजा अमर अपनी बेटी के परिवर्तन और पूरे राज्य में फैली नई समृद्धि को देखकर प्रसन्न हुए। राज्य के फलने फूलने और Lotus Pearl की शक्ति अपने चरम पर होने के साथ लीला और Raj ने अपने लोगों की रक्षा करना और उन्हें प्रेरित करना जारी रखा। मोर न केवल एक अभिभावक बन गया था, बल्कि लीला का एक वफादार दोस्त और साथी भी बन गया था और उनके बीच का बंधन हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होता गया। और इसलिए भारत के हृदय में मयूर राजकुमारी और कमल मोती की कहानी एक किंवदंती बन गई। प्रेम, दयालुता और असाधारण जादू की कहानी जो सबसे अप्रत्याशित स्थानों में पाई जा सकती है।